अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं ArzooKazmi और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम चलें जी अपनी वीडियो की तरफ या हम चलें न्यूज़ की तरफ, सबसे पहले जिस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बात हम करेंगे सबसे पहले ImranKhan साहब की। जी हाँ, ImranKhan साहब जो हमारे प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, Pakistan तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं और ImranKhan साहब जेल में हैं। ImranKhan साहब की जेल की सजा जो है उसको कैंसिल करवाने के लिए या उसको खत्म करवाने के लिए जो है वो हाई कोर्ट में अपील दायर की गई थी और आज हाई कोर्ट के जज जो थे उन्होंने इसके ऊपर फैसला महफूज कर लिया, यानी कि उन्होंने कहा कि वो फैसला कल सुबह 11 बजे बताएंगे। तो कल सुबह 11 बजे तक के लिए खान साहब को और इंतजार करना होगा कि उनको रिहा किया जा रहा है या नहीं। बहुत से लोगों को उम्मीद थी कि आज ImranKhan साहब बाहर आ जाएंगे और ImranKhan साहब रिहा हो जाएंगे, लेकिन जो है Islamabad हाई कोर्ट ने फैसला जो है महफूज कर लिया है और इलेक्शन कमीशन को भी बता दिया है कि जी फिलहाल हमने जो है फैसला तो कर लिया है, लेकिन वो हम कल सुबह 11 बजे बताएंगे। तो जी हम भी आपको फिर कल सुबह ही बता सकेंगे कि खान साहब बाहर आए या नहीं आए। बात हम करेंगे Pakistan की और बात हम करेंगे सबसे पहले कि Pakistan में बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि चंद्रयान थ्री मिशन कंप्लीट होने पर भारत को मुबारकबाद पेश कर रहे हैं। Pakistan में बहुत चेंज आया है कई सालों में, तकरीबन पाँच से छह साल में अगर आप कहें तो एक बहुत बड़ा चेंज ये आया है कि अब लोग जो हैं वो भारत को, बहुत से लोग ऐसे हैं जो भारत को अपना दुश्मन नहीं मानते, बहुत से लोग ऐसे हैं जो भारत की सक्सेस पे खुश होते हैं, मुबारकबादें भी देते हैं और ये बात भी करते हैं कि Pakistan को भारत से कुछ सीखना चाहिए। हमारे बहुत से आ, पाकिस्तानी गेस्ट भी ऐसे आते हैं जो बार बार ये बताते हैं और कहते हैं कि Pakistan को भारत से कुछ सीखना चाहिए। इसका मतलब है कि कुछ कम लोग सही, लेकिन ऐसे लोग अब Pakistan में नजर आने लगे हैं जो पॉजिटिव सोच रहे हैं और जिनका ख्याल है कि टू नेशन थ्योरी के ऊपर भी जो है वो सोचना चाहिए, बात करनी चाहिए। और बहुत से लोगों का ख्याल ये भी है कि टू नेशन थ्योरी एक चूरन था जो मुसलमानों को उस वक्त खिलाया गया और उस वक्त के जो भी पॉलिटिशियन थे उन्होंने अपने फायदे के लिए सब कुछ किया। लेकिन खैर उससे पहले कि हम आगे बढ़े, सबसे पहले हम एक वीडियो की तरफ चलेंगे। ये वीडियो हमारे भारतीय जो फौजी दोस्त हैं कर्नल दानवीर सिंह, उनकी है और उनकी बात सुनते हैं और उसके बाद हम आगे बात करते हैं।
कोई टैक्टिक्स हो सकती हैं, मगर बहरहाल ये बात तो अब कर्नल दानवीर और बहुत से लोग मान रहे हैं हिंदुस्तान के कि Pakistan की सोच बदल रही है। Pakistan में मैं ये नहीं कहूँगी कि सभी की सोच बदल गई है, लेकिन बहुत से लोगों की सोच बदली है और अब लोगों को लगता है कि टू नेशन थ्योरी जो थी वो यकीनन एक धोखा था, एक चूरन था और उस वक्त के पॉलिटिशियंस ने अपने फ़ायदे के लिए मुसलमानों को वरगला कर इस टू नेशन थ्योरी का इस्तेमाल किया। और उसी में से एक हैं जी अवैस इकबाल, और अवैस का इंटरव्यू भी आपने देखा होगा, लेकिन यहाँ पर हम एक क्लिप अवैस का भी दिखाना चाहेंगे।
टू नेशन थ्योरी जो है सरासर झूठ है, लग़व है और बेबुनियाद है। मैं जिस ऑफिस में यहाँ पर अमेरिका में जॉब करता हूँ, मेरे साथ बहुत सारे इंडियंस हैं। आप यकीन करें कि वो मेरे लिए घर से खाना लाते हैं। आप यकीन करें कि वो मुझे कहते हैं कि अवैस भाई आपको कोई भी प्रॉब्लम होगा तो हम आपके साथ खड़े होंगे। उन वो उसमें सिख भी हैं, उसमें हिंदू भी हैं, उसमें जैन मत के लोग भी हैं, उसमें ऐसे लोग भी हैं जो एथीस्ट्स हैं, एग्नोस्टिक्स हैं और वो India से ताल्लुक़ रखते हैं। लेकिन कभी उन्होंने मुझसे ये नहीं पूछा कि जनाब टू नेशन थ्योरी की क्या होती है। और वो अमृता, वो जो क्या कहते हैं, अमृता प्रीतम ने शायद कहा था कि लाली पई अखियां दी दसदी है कि रोए तुसी भी हो ते रोए असी भी हाँ। ये तो सरासर बकवास थी टू नेशन थ्योरी। आपको पता है कि अगर टू नेशन थ्योरी के नतीजे में Pakistan मार्ज़ वजूद में ना आता तो आज मैं और आप चौरासी रुपए का डॉलर खरीद रहे होते, आज मैं और आप एक रिलेटिवली स्टेबल माहौल के अंदर रह रहे होते। ये जो आ, क्या कहते हैं Pakistan है, ये तो अलीगढ़ के लौंडों की साजिश थी और जो नया Pakistan है वो एचिसन के लौंडों की साजिश थी। तो असल में जो Pakistan है वो उसको काकूल के लौंडे चलाते हैं और जिस तरह चला रहे हैं वो आपके सामने है।
लेकिन इस Pakistan का जी, तो ये थे अवैस इकबाल जो बता रहे थे कि जी Pakistan को कौन चला रहा है, Pakistan को किसने बनाया और क्या हो रहा है। लेकिन बहरहाल बहुत से पाकिस्तानी ऐसे भी हैं जिन्हें अवैस की बात जो है वो पसंद नहीं आई है और सुबह से मुझे जो है वो मैसेज पे और कॉल पे बुरा भला कहा जा रहा है। ज़ाहिर अवैस तो हाथ आएंगे नहीं, वो तो अमेरिका चले गए। मैं यहाँ पे बैठी हूँ और इस वक्त मैं ही एक ऐसा टारगेट हूँ जिसको मारा जा सकता है, जिसको सुनाया जा सकता है। तो इस वक्त मुझे जी भर के बातें सुनाई जा रही हैं। और लेकिन ऐसा नहीं है कि सब लोग नेगेटिव ही सोच रहे हैं, बहुत से लोग पॉजिटिव भी सोच रहे हैं, बहुत से लोग अप्रिशिएट भी कर रहे हैं Pakistan में अवैस की इस बात को। और जैसा कि हम पहले बात कर रहे थे कर्नल दानवीर की वीडियो की, तो बिल्कुल कर्नल दानवीर ने भी ये कहा कि सोशल मीडिया से बड़ी अवेयरनेस आई है Pakistan में, लोगों को सच्चाई का पता लगा है। वरना इससे पहले तो हमारी टेक्स्ट बुक्स में भी यही पढ़ाया जाता था कि जी हमने चार जंगें भारत ने हमारे सर पे डाली और चारों जंगें हम जीत गए। लेकिन अब लोगों को पता चला कि वो जंगें जो थी वो हमने ही शुरू की थी और हारे भी हम ही थे और बिला वजह की एक दुश्मनी हमने ही पाल के रखी। और अब जैसे कि बात की जा रही है टू नेशन थ्योरी की, तो बिल्कुल जी टू नेशन थ्योरी पे भी सवाल उठ रहे हैं। इससे पहले हम आगे की तरफ चलें, नेक्स्ट न्यूज की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे वीडियो के नीचे ही आपको जो है कर्नल दानवीर की जो यूट्यूब चैनल है उसका लिंक मिल जाएगा, तो आप लोग जाके उनकी ये फुल वीडियो वहां पर देख सकते हैं। उनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और बहुत शुक्रिया कर्नल साहब का कि उन्होंने परमिशन दी कि मैं ये क्लिप उनके जो यूट्यूब चैनल है उधर से ले सकती हूँ। हम आगे बढ़ेंगे, हम बात करेंगे एक बार फिर Pakistan की। और Pakistan से आपको, आप लोग जानते हैं कि अमेरिका में एक पाकिस्तानी डॉक्टर को 18 साल की जो है जेल हुई है और उसका नाम है मोहम्मद मसूद। और जी कहा यह जा रहा है इसके बारे में कि जी ये दाइश के लोगों की मदद करने जा रहा था और इसका इरादा ये था कि अमेरिका में अटैक किया जाए, यानी अमेरिका में रहकर ही अमेरिका में अटैक करने की सोच रहे थे। और इस किस्म के लोग भी Pakistan से जाकर अमेरिका में और कहाँ कहाँ पे बस रहे हैं। पढ़े लिखे डॉक्टर और इस किस्म के लोगों को देख के बहुत हैरत होती है। अब यकीनन Pakistan की तरफ से और लोगों की तरफ से यही कहा जाएगा कि जी ये कोई साजिश है हमारे पीछे, यकीनन कोई यहूदियों की साजिश है, कोई हिंदुओं की साजिश है या किसी और की साजिश है, वरना तो ये देखें कितना इसका नूरानी चेहरा है। वैसे मेरा ख्याल है इसको फौरी तौर पे जो है ना वो अमेरिका वालों को चाहिए पहले तो इसको हेयर कट के लिए अफगानिस्तान भेज दें। अफगानिस्तान क्यों भेज दें वो मैं आपको बताती हूँ। उसकी वजह ये कि अफगानिस्तान वाले हेयर कट बहुत अच्छे से करते हैं। ये आप देख रहे हैं, ये चपेड़े खा खा के इसके बाल काटे जा रहे हैं और इसका हुलिया सही किया जा रहा है। तो यकीनन ये जो पाकिस्तानी डॉक्टर जो है वो मिले हैं अमेरिका में और ये दाइश की, और भी कोई नहीं, दाइश के लोगों की मदद करने जा रहा था। और उसके बाद ये कहा जा रहा था कि जी उसके बाद अमेरिका में ही जो है वो अटैक करने का भी प्रोग्राम था, लेकिन खैर ये पकड़े गए। लेकिन ऐसे ही कितने ही लोग यूरोप में और अमेरिका में घूम रहे होंगे और फिर रहे होंगे। और यकीनन जैसे जैसे वक्त बदल रहा है जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं वो उनकी सोच भी बदल रही है और यकीनन अब वो इस किस्म के लोगों का भी इस्तेमाल करेंगे जो पढ़े लिखे होंगे या कम से कम पढ़े लिखे दिखाई देते होंगे। इस किस्म की डिग्रीज लेकर, यानी डॉक्टरेट की डिग्री लेके और इंजीनियरिंग की डिग्री लेकर, और इस किस्म के लोग जो हैं आप आपको किसी जगह भी दिख जाएंगे। और बड़ा ही एक अजीब सा माहौल क्रिएट किया है, बहुत ही एक खतरनाक सी बात है। और यकीनन इसके ऊपर अमेरिका को क्या पूरे यूरोप को जो है वो बहुत होशियार हो जाना, बल्कि पूरी दुनिया को बहुत होशियार हो जाना चाहिए। बहुत अफसोस होता है ऐसे लोग, मैं कहूंगी तो यही कि बहुत कम है जो इस किस्म के लोग जो हैं जाकर और ऐसे टैक्स का कर रहे होते हैं, लेकिन फिर भी मौजूद हैं और इनकी वजह से Pakistan का नाम खराब हो रहा है। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको बता दें कि जी हमारे जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं, यानी कि अनवारुल हक काकड़ साहब, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, उनका कहना है कि जी ऐसा मुमकिन नहीं कि आम आदमी मुश्किल में हो और अफसरशाही और वजीर आजम इनको टैक्स पर इनको टैक्स पर मुफ्त बिजली और सारी फैसिलिटीज मिले। जी अनवारुल काकड़ साहब का ये भी कहना है कि जी अगर आप लोग चाहें तो उनके रूम की एसी बंद कर सकते हैं, यानी कि तो वही बात हो गई ना कि जी ठीक है, अगर आपके पास खाने को रोटी नहीं है तो आप केक क्यों नहीं खा लेते। ये इस किस्म की नौटंकियां करते हुए मुझे समझ नहीं आ रही कि अनवारुल काकड़ साहब को क्या जरूरत है ये नौटंकियां करने की, क्योंकि सर आप आए हैं इलेक्शन करवाने के लिए, इलेक्शन करवाइए और निकलिए। पीपल्स पार्टी यानी कि बिलावल भुट्टो जरदारी की पार्टी ने भी अनाउंस किया है, साथ साथ जमात इस्लामी ने भी अनाउंस किया है कि जी ये लोग जो हैं वो प्रोटेस्ट करेंगे और प्रोटेस्ट का हिस्सा बनेंगे। जो बिजली के बिल आए हैं बड़े बड़े लोगों को, लंबे लंबे जो बिजली के बिल भेजे गए हैं उसके खिलाफ प्रोटेस्ट में हिस्सा लेंगे। साथ साथ गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि जो बिजली के महकमे में काम करते हैं लोग, उनको जो फ्री बिजली मिलती है वो फौरन बंद कर दी गई है, लेकिन उसमें उन्होंने ये नहीं बताया कि पॉलिटिशियन, ब्यूरोक्रेट्स, फौजी एजेंसीज और ये सब लोग जो फ्री बिजली और फ्री पेट्रोल और सब कुछ लेते हैं, हाउस रेंट वगैरह भी नहीं देते, इनका ये खाता बंद कर रहे हैं या नहीं। लेकिन जाहिर है किसमें हिम्मत है कि वो जाके एजेंसी वालों को कहे जी कल से आपको फ्री की बिजली और फ्यूल नहीं मिलेगा, या फौजी अफसरान से कोई ये बात कर सके, इतनी हिम्मत तो मेरा नहीं ख्याल के किसी के अंदर भी होगी। लेकिन ये जरूर है कि ये किए बगैर ये लोग जो है इस मुसीबत में से नहीं निकल सकते। Pakistan में लोग खुदकुशियां तक कर रहे हैं। रावलपिंडी Islamabad के साथ एक और शहर है रावलपिंडी, वहां पे एक खन्ना पुल एक जगह है, उसके पास एक आदमी ने खुदकुशी कर ली है और उसकी वजह यही बताई जाती है कि उसका बिजली का बिल बहुत ज्यादा आ गया था, इस वजह से उसने खुदकुशी कर ली। लेकिन इसके ऊपर हमारी अफसरशाही और हमारे पॉलिटिशियंस और हमारी एजेंसीज और हमारी स्टेब्लिशमेंट एकदम चुप है, कोई आवाज नहीं निकल रही। ये जरूर कहा जा रहा है कि जिनको बिजली के बिल आए हैं उनको उस बिल को लोग इंस्टॉलमेंट में दे सकते हैं, यानी कि एक साथ बकला एक साथ बकरे को हलाल करने के बजाय थोड़ा थोड़ा करके काटा जाएगा। यानी आप ये कह रहे हैं कि जी ये बिल तो उतना ही रहेगा, हाँ आप इसको दो से तीन किस्तों में दे सकते हैं, दो से तीन इंस्टॉलमेंट में दे सकते हैं। लेकिन बात तो फिर वही है कि जो नेक्स्ट मंथ आएगा उसमें फिर इतना ही लंबा चौड़ा बिल जब लोगों को आएगा तो वो आखिर कितनी इंस्टॉलमेंट बनवाएंगे और किस तरह से देंगे, क्योंकि इंस्टॉलमेंट का भी मतलब तो वही है कि बिल पे करना है, यानी बिल को कम नहीं किया जा रहा, बिल को ये नहीं कहा जा रहा कि मत दें और ना ही पैसा कम किया जा रहा है, बल्कि लोगों को ये बताया जा रहा है कि इंस्टॉलमेंट में कर देंगे लेकिन बेटा पे तो आपको करना ही पड़ेगा। ये हाल है Pakistan का। और उसके बाद कहते हैं कि जी हम तो जो है वो इस्लामिक कंट्री हमने बना ली है और हमारे पास एटम बम है। अब उस बम का क्या करें ये तो खैर हमारे पॉलिटिशियंस ही बता सकते हैं। बहरहाल हम जी चलते हैं और आपको बताते हैं नेक्स्ट न्यूज। और हम साथ साथ ये भी बताते चलें आपको कि इस वक्त नवाज शरीफ साहब ने भी यही कहा है कि जी उनकी वापसी का कोई इरादा नहीं है और अगर ये ना हुआ यानी कि अगर इलेक्शन अनाउंस ना हुए तो वो फिर मुझे लगता है कि वापस भी नहीं आएंगे और इलेक्शन जब तक अनाउंस नहीं होंगे जब तक उनके आने का कोई चांस नहीं है, यानी वो सिर्फ उसी सूरत में आएंगे जब एस्टेब्लिशमेंट उनको हरी झंडी दिखाएगी कि जी ग्रीन सिग्नल है, आ जाइए। सुनने में ये आया है कि एस्टेब्लिशमेंट का आशीर्वाद पीएमएलएन के साथ है और पीपल्स पार्टी को थोड़ा साइडलाइन किया जा रहा है, जिसकी वजह से पीपल्स पार्टी के लोग काफी अपसेट हैं। और ये बात जी हमें हमारे सूत्रों से पता लगी है। जी हाँ, इसी वजह से पीपल्स पार्टी और लग रहा है कि नून लीग यानी पीएमएलएन जो है वो आपस में थोड़े डिस्टेंस पे चले गए हैं। बात हम करेंगे जैद हामिद साहब की और जैद हामिद साहब की उस इंटरव्यू के बाद जो उन्होंने डॉक्टर बासित को दिया और चंद्रयान के ऊपर सवाल उठा दिए, उसके बाद से काफी लोग जो है वो उनकी बातें कर रहे हैं और मेरा ख्याल है ये कहीं ना कहीं एक न्यूज में आने की भी तरकीब हो सकती है।
थी। मुमताज मुफ्ती ने किताब लिखी है लब्बैक, जो उनका हज का सफरनामा है। उस लब्बैक किताब में मुमताज मुफ्ती लिखते हैं कि जब पैंसठ की लड़ाई हुई तो मदीना मुनव्वरा मुनव्वरा के औलिया ने मदीना मुनव्वरा के खादमीन ने जो हुजूर के रोज़े पाक में खिदमत करते थे, ख्वाब में देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बदर के शुहदा के साथ, ग़ज़वा बदर के मुजाहिदीन के साथ Pakistan जा रहे हैं Pakistan का दिफा करने के लिए। मुमताज मुफ्ती लिखते हैं कि ग़ज़वा बदर के शुहदा Pakistan के मोहसिन हैं, इन्होंने Pakistan पर एहसान किया कि पैंसठ की लड़ाई में रूहानी तौर पर पहुंचकर इन्होंने दुश्मनों का उस तरह मुकाबला किया कि खुद India के गिरफ्तार कैदी इस बात की गवाही देते कि Pakistan की फौज से तो हम लड़ सकते थे, लेकिन वो फौज जो घोड़ों पर सवार थी, जिसकी तलवारों से रोशनियां निकल रही थी, उस फौज से हम मुकाबला नहीं कर सकते थे।
जी, तो बात हम करेंगे एक बार फिर सीमा भाभी की और आपके यहाँ यानी कि India की सीमा भाभी, उनकी कहानियां हैं कि खत्म होने में ही नहीं आ रही।
देखिए एग्जाम्पल क्या सेट कर रही है वो, उसके भी तीन बेटियां, क्या वो ये एग्जाम्पल सेट कर रही है कि भैया बड़ी हुई हो, निगाह करी हो, एक पसंद ना आए दूसरे के पास चली जाइए?
ना आजकल तो प्यार दीवाना होता मस्ताना होता टाइप का मामला है सब।
ये बेकार की बात है।
शादी हुई है? एक मिनट रुक जा। शादी हुई है आपकी?
हम्म, हाँ, हो रखी है, शादी हो रखी है।
कितने बच्चे हैं? कितने बच्चे हैं?
मेरे दो बच्चे हैं।
आप यहाँ कितने टाइम रहते हो?
मैं रहता हूँ फुल टाइम रहता हूँ।
फुल टाइम नहीं, चौबीस घंटे तो नहीं रहते?
नहीं नहीं, फुल टाइम जितना टाइम है यहाँ पे।
जितना टाइम है। वाइफ क्या करती है आपकी?
वाइफ हाउस वाइफ है।
हाउस वाइफ है। अगर पीछे वो पबजी डाउनलोड करके किसी और के चक्कर में पड़ गई और वो चली जाए तो ये माइक लेके अपने ही सिर को पीटते फिरोगे।
जी, तो ये कहानियां चल रही हैं अभी तक सीमा भाभी की और लोग इसी तरह की बातें कर रहे हैं और आ, मुझे नहीं पता कि आखिर गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट जो है वो डिसाइड क्यों नहीं कर पा रही कि वो पाकिस्तानी है या नहीं है, डिपोर्ट करना है या नहीं करना है, और तरह तरह के तमाशे जो हैं हम वो मुसलसल देखने में आ रहे हैं। खैर हम आगे बढ़ते हैं और आ, हम आपको ये भी बताते चलें कि जी अवाम को रिलीफ में अगर मेरे कमरे का एसी भी बंद करना पड़ा तो मैं बंद कर दूंगा। जी हाँ, ये कहना है अनवारुल हक काकड़ साहब का। तो काकड़ साहब बात ये कि आपके घर का भी एसी निकाल जाए या ऑफिस का भी निकल जाए, उससे पब्लिक को कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। पब्लिक को फर्क तब पड़ेगा जब आप उनके बिलों को कम करेंगे और ये जो टैक्सेस आपने लगा दिए हैं आईएमएफ के चक्कर में, लेकिन जाहिर है कि आईएमएफ से भी पंगा नहीं लिया जा सकता क्योंकि बड़ी मुश्किलों से नाक रगड़ रगड़ के जो पैसा लेकर आए हैं, अब उसके बाद उनकी शर्तें तो माननी ही पड़ेंगी और शर्तें माने बगैर कोई चारा नहीं है। इसलिए कि अगले प्रोग्राम में यानी नेक्स्ट आईएमएफ के प्रोग्राम में भी जाने का इरादा करके सब लोग बैठे हैं, तो फिर आखिर परेशानी किस बात की है। बात हम करेंगे अली वजीर और साथ ईमान मजारी की। जी हाँ, दोनों को जो है वो रिहा कर दिया गया है और उनको बेल मिल गई है दोनों को ही, ईमान मजारी को भी और साथ ही साथ अली वजीर साहब को भी। लेकिन अब कुछ कहा नहीं जा सकता कि फिर किसी और केस में ना पकड़ लें, क्योंकि एक साथ कई कई केसेस जो हैं वो इनके ऊपर बना दिए गए हैं। बल्कि इन पे क्या, जिसको भी ये पकड़ते हैं ये यही करते हैं कि कई कई केसेस उनके ऊपर बना दिए जाते हैं। एक बार फिर हम बात करेंगे अनवारुल हक काकड़ साहब की। उन्होंने कहा जी मेरे आबाओ अजदाद में से कोई वजीर आजम नहीं था, ना ही कोई मुगल बादशाह हूँ, मैं एक आम आदमी हूँ। जी हाँ सर, आ, आम आदमी है और ये दावा तो बहुत से हमारे जो पॉलिटिशियंस आते हैं, जो प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट बनते हैं, वो आकर पब्लिक को यही वाला चूरन खिलाते हैं कि जी हम भी एक आम से आदमी है। ImranKhan साहब ने भी यही कहा था, लेकिन उसके बाद ImranKhan हेलीकॉप्टर से नीचे उतरे ही नहीं और हेलीकॉप्टर में ही इधर से उधर घूमते रहे। आजकल आप भी प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे हैं और हर तरह के स्टेटमेंट दे रहे हैं जिसकी कोई खास जरूरत नहीं है। आपको लाया गया है इलेक्शंस करवाने के लिए, तो आप इलेक्शंस कीजिए और अपने काम से काम करके बाहर निकलिए, लेकिन ऐसा होता हुआ हमें दिखाई नहीं दे रहा। बात हम करेंगे एक बार फिर जी ImranKhan साहब की, और सबको बड़ा इंतजार है कि खान साहब जो हैं वो आज मंडे को पहले लोगों का ख्याल था बाहर आ जाएंगे, लेकिन बहरहाल अदालत ने आज फैसला नहीं सुनाया, तो उम्मीद है कि ImranKhan कल बाहर आ जाएंगे। साथ ही साथ जी पीटीआई ने जो है वो पूरी कंट्री में, पीटीआई के मेंबर्स ने पूरी कंट्री में ImranKhan का को सपोर्ट करने के लिए कहा है कि जी जो उनके फ्लैग में जितने कलर्स हैं उस कलर्स के बलून्स लेके हवा में उड़ा दिए जाएं। जी हाँ, इस किस्म की नौटंकियां और इस किस्म के स्टंट्स हो रहे हैं और कुछ लोगों ने इस तरह से बलून्स लेकर हवा में उड़ा भी दिए, लेकिन खान साहब बहरहाल बाहर नहीं आए हैं अभी। हम यहाँ से चलते हैं और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत जल्द मजीद खबरों के साथ, मजीद न्यूज के साथ भेजा फ्राई लेकर हम हाजिर होंगे। Thank you.